इस वीक मार्केट में भी ऐसे कौन से स्टॉक है जिन्हें आप सीएमपी पर बाय कर सकते हो और उनमें कर सकते हो स्विंग ट्रेड, देखेंगे आज के इस वीडियो में। पर उससे पहले अगर आपको हमारा कंटेंट अच्छा लगता है तो इस वीडियो को लाइक करिए और कमेंट सेक्शन में बताइए कि आने वाले वीक में आपको nifty अप जाता हुआ दिखाई दे रहा है या डाउन। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं हमेशा की तरह इंडेक्स एनालिसिस के साथ। और इंडेक्स में सबसे पहले हम देखेंगे nifty को। तो अगर nifty को हम देखें तो nifty ने जो है गैप अप गैप डाउन जो दिया था उसके बाद जो है उस गैप डाउन को क्लोज किया और वहां से जो है हमें एक शार्प रिट्रेसमेंट अब कंटिन्यू होते हुए दिखाई दे रहा है। काफ़ी ज़्यादा चांसेस है कि मंडे को भी जो है आपको नीचे की तरफ ही nifty जाता हुआ दिखाई दे। उसके पीछे का एक मेन रीज़न ये भी है कि वीकेंड पर जब फेड के चेयरमैन का इंटरव्यू हुआ था तो उन्होंने तो कहा था कि आप 50 बेसिस पॉइंट के लिए जो है रेडी रहिए, पर हो सकता है कि हम seven to five, seventy five basis point भी जो है इंटरेस्ट रेट हाइक कर सकते हैं। तो इससे जो है यूएस मार्केट पर बहुत ज़्यादा हमें प्रेशर भी क्रिएट होता हुआ दिखा और उसका ही जो है असर आपको इंडियन मार्केट्स पे भी मंडे को होता हुआ दिखाई दे सकता है। तो अगर ऐसा होता है तो मार्केट और भी ज़्यादा वीक होते हुए आपको दिखाई देंगे और अगर nifty 200 डे मूविंग एवरेज को तोड़ देता है तो फिर जो है लोअर लो लोअर हाई जो पैटर्न nifty में कंटिन्यूअसली बन रहा है पिछले तकरीबन 3-4 महीने से, वो अब जो है कंटिन्यू होता हुआ हमें वापस से दिखाई देगा। तो ऐसे में थोड़ा सा कॉशियस रहना है। अगर आप स्विंग ट्रेड भी ले रहे हो तो स्ट्रिक्टली जो है आपको SL मेंटेन करना है। साथ ही साथ एक और चीज़ ध्यान रखनी है कि जब भी ब्रॉडर मार्केट जो है ट्रेंडिंग रहता है, जब भी ब्रॉडर मार्केट में आउटफ्लोज नहीं होते, इनफ्लोज होते रहते हैं, उस वक्त जो है स्विंग ट्रेड्स आपको ज़्यादा से ज़्यादा प्रॉफिट कमा कर देते हैं। पर जब ब्रॉडर मार्केट से आउटफ्लोज होते हैं तो वैसे में जो है आपके स्विंग ट्रेड काफ़ी ज़्यादा वीक होते हैं, या फिर इतना भी अच्छा चार्ट पैटर्न बनो उसमें अगर बाइंग, बाइंग नहीं आती है तो वो स्लो हो जाते हैं। तो ऐसे हालात में आपको एक तो पेशेंस रखना काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि आपको आने वाले दिनों में हो सकता है कि आपने स्विंग ट्रेड लिया है और पहले के जैसे जैसे स्विंग ट्रेड पहले 10-15 दिनों में आपको रिजल्ट दे देते थे वैसे ना हो, इसलिए अब जो है पेशेंस काफ़ी ज़्यादा रखना ज़रूरी है। साथ ही साथ दूसरी चीज़ जो है वो है कि कंट्रोल खुद के ऊपर, कि आपका अगर स्टॉप लॉस हिट हो जाता है तो वैसे में उसमें से निकल जाना, ये जो खुद के ऊपर कंट्रोल चाहिए होता है डिसीजन लेने के लिए, वो जो डिसीजन मेकिंग पावर है वो खुद में डेवलप करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर आप ये कर पाते हो तो 2022 का ये जो पूरा पीरियड है आप सर्वाइव कर पाओगे, और 2022 को अगर आप सर्वाइव कर लेते हो तो वैसे में मार्केट में भी जो है आप फिर लॉन्ग टर्म के लिए बने रहोगे। तो ये था nifty, और nifty के बाद nifty ऑटो को देख लेते हैं। उसके पीछे का रीज़न है कि आज के जो तीनों भी स्टॉक हैं जो हम देखने वाले हैं वो nifty ऑटो से रिलेटेड है। तो ऐसे में nifty ऑटो का ओवरऑल चार्ट पैटर्न जो है देखना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर हम nifty ऑटो को देखें तो nifty ऑटो में एक शार्प रैली हमें देखने को मिली थी, उसके बाद हल्का सा करेक्शन nifty ऑटो में देखने को मिला था और उसके बाद वापस से एक शार्प रैली जो है हमें यहाँ पे आती हुई दिखी थी, पर उसके बाद वापस से एक करेक्शन आया और इन सब में अगर आप देखो तो higher high higher low pattern जो है हमें nifty ऑटो में क्रिएट होता हुआ दिखा। इसके बाद जब यहाँ पे लो बनाकर nifty ऑटो ने वापस से एक रैली ट्राई करने की कोशिश की, वैसे में 11,000 का लेवल जो है एक स्ट्रॉन्ग रेजिस्टेंस की तरह nifty ऑटो में हमें आता हुआ दिखा और वहाँ से जो है nifty ऑटो को रिजेक्शन जो है हमें फेस करना पड़ा। अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि जब हम नीचे जा रहे थे तो nifty ऑटो ने 11,000 के लेवल को जो है काफ़ी टाइम बाद तोड़ा था, काफ़ी बार यहाँ पे सपोर्ट लिया था और उसके बाद जो है गैप डाउन के साथ तोड़ा था। और जब यहाँ से हम ऊपर जा रहे थे तो हम एक बार जो है 11,000 के ही जोन से जो है रिजेक्ट हो चुके हैं। तो ऐसे में 11,000 का जो जोन है वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। अगर हम उस जोन को तोड़ते हैं तो वैसे में आराम से हम 11,750 के जोन और उससे भी ऊपर 11,900 के जोन तक जो है ऊपर जा सकते हैं। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा कि nifty ऑटो जो है आने वाले दिनों में 11,050 के लेवल को तोड़े और ऐसे में जो है अगर ये टूटते हुए दिखाई देता है तो आपको जो हम स्विंग ट्रेड ले रहे हैं उसमें भी प्रॉफिट होता हुआ दिखाई देगा। तो अब चलते हैं सीधा स्टॉक की तरफ। अभी तक अगर आपने हमें लाइक नहीं किया है, हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कीजिए। और जैसे कि मैंने शुरुआत में पूछा, जल्दी से बताइए कमेंट सेक्शन में कि आपको nifty अगले वीक अप जाता हुआ दिखाई दे रहा है या डाउन जाता हुआ दिखाई दे रहा है। तो सबसे पहला जो स्टॉक है वो है डायनामिक टेक्नो। तो डायनामिक टेक्नो ये एक स्टॉक है। अगर आप देखो तो इसमें बीच-बीच में जो है थोड़ी सी क्वांटिटी कम होती है, पर जिस तरह से स्टॉक का प्राइस है उससे देखो तो ओवरऑल अगर आप प्राइस वाइज देखें तो अच्छा खासा ट्रेड जो है इसमें होता हुआ हमें देखने को मिलता है। प्रॉपर जो स्टॉक जो ऑटो स्टॉक होते हैं उसी से जिस तरह के वो बिहेव करते हैं वैसा ही जो है डायनामिक टेक्नो जो है हमें बिहेव करता हुआ दिखाई देता है। पूरी तरह से सिक्लिकल स्टॉक जो है डायनामिक टेक्नो हमें दिखाई देता है। अगर हम रिसेंटली देखें तो रिसेंटली डायनामिक टेक्नो ने जो है अच्छी खासी हमें रैली दी थी और इस रैली का जो है हमें एक करेक्शन भी जो है आता हुआ दिखाई दिया था। अब जो है रिसेंटली डायनामिक टेक्नो ने यहाँ पे हायर हाई हायर लो पैटर्न जो है बनाना शुरू किया है। तो वैसे में ये एक चांस हो सकता है जिसमें आप एंटर कर सकते हो डायनामिक टेक्नो के लिए। और हम अगर पहला टारगेट यहाँ पे मान के चले तो पहला टारगेट जो हमारा आ सकता है इसमें 2750 का जो है हमें पहला टारगेट यहाँ पे मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। अगर हम 2750 के ऊपर निकल जाते हैं तो वैसे में फिर डायनामिक टेक्नो में पिछले जो हाई बनाए थे वहाँ तक जो है मतलब thirty one thou-, thirty one hundred sixty two के लेवल तक जो है डायनामिक टेक्नो जाता हुआ हमें दिखाई दे सकता है। अगर हम SL की बात करें तो 2300 का SL करंटली हमें इसमें दिखाई दे रहा है। अगर उसके नीचे स्टॉक जाता है तो इसमें higher high higher low pattern जो है वो ब्रेक होता हुआ हमें दिखाई देगा। हालांकि एग्जैक्ट वो ब्रेक नहीं होगा, पर जो ओवरऑल चार्ट पैटर्न है वो खराब होता हुआ दिखाई देगा और वैसे में वहाँ से फिर एग्जिट करना जो है सही डिसीजन हो सकता है। तो काफ़ी कम रिस्क के साथ जो है हम इसको ले सकते हैं। और यहाँ पे जो है एक ट्रेंड लाइन भी डेवलप हो रही है। अगर हम देखें तो जब से इसने हायर हाई हायर लो पैटर्न बनाना शुरू किया है वहाँ से ही इस ट्रेंड लाइन का ये सपोर्ट ले रहा है। तो जब ये स्टॉप लॉस भी हिट हो जाएगा और अगर ये तोड़ देगा तो इस ट्रेंड लाइन को भी जो है ये तोड़ेगा। तो वैसे में चार्ट पैटर्न जो है ओवरऑल खराब होता हुआ अगर हम इसमें से दिखाई देता है तो 2300 के नीचे जो है हम इसमें से एग्जिट कर सकते हैं। इसलिए 2300 का जो है हमें SL लगाना है। वापस से मैं एक बार बता दूँ, 2750 और 3162 का जो है आपको इसमें टारगेट दिखाई दे सकता है। नेक्स्ट स्टॉक की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट स्टॉक जो है वो है इंडिया निपॉन इलेक्ट करके है और ये स्टॉक जो है आपको सेम उसी तरह का दिखाई देगा जिस तरह का हमने पिछला स्टॉक देखा था। तो इसमें भी हमें एक अनयूजुअल रैली देखने को मिली थी और मैं बता दूं कि ये स्टॉक जो है थोड़ा सा अनयूजुअल रैली देता है और काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल स्टॉक है। तो वैसे में इसमें से जब भी आप पोजीशन बनाए तो ऑलरेडी जो है हम इस तरह के मार्केट में कम पोजीशन बनाने की सलाह देते हैं, पर इस तरह के जहाँ पे ज़्यादा वॉलेटिलिटी दिखाई देती है वहाँ पे और भी ज़्यादा जो है कैपिटल के साथ जो है आपको पोजीशंस बनानी है। अगर आप इसका चार्ट देखें तो अनयूजुअल रनअप के बाद जो है हमें इसमें एक रिट्रेसमेंट दिखाई दिया था और वहां से जो है अब हायर लोज बनाते हुए हमें करंटली ये स्टॉक दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे भी एक काफ़ी अच्छा रिस्क टू रिवॉर्ड रेशो जो है हमारे पास अवेलेबल है। अगर हम टारगेट की बात करें तो टारगेट जो है इसमें आ सकता है वो आ सकता है, पहला टारगेट 515 का आ सकता है क्योंकि यहाँ पे हमें एक हल्का सा रेजिस्टेंस दिखाई दे रहा है। अगर हम उसके ऊपर निकलते हैं तो उसके बाद जो है 560 का टारगेट हमें इसमें मिल सकता है और अल्टीमेट टारगेट जो कि पिछला हाई था सिक्स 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 फोर्टी का जो है इसमें टारगेट आपको दिखाई दे सकता है। जहां तक बात है SL की तो 436 का जो है इसमें करंटली आपको SL लगाना है। अगर स्टॉक उसके नीचे जाता है तो ऐसे में इससे एग्जिट करने के लिए आप देख सकते हैं। तो ये सेकंड स्टॉक था जिसको हमने डिस्कस किया और ये दोनों भी स्टॉक जो है ये दोनों भी स्टॉक ऑटो एंसलरी से रिलेटेड है, ऑटो पार्ट्स को मैन्युफैक्चर करने का जो है काम करते हैं। और जिस तरह से ऑटो मार्केट करंटली दिखाई दे रहा है बिल्कुल इन stocks में भी जो है आपको तेजी बनते हुए दिखाई दे सकती है। मैं वापस से आपको एक बार हमारे बिग बुल क्लब के तरफ लेकर जाने की कोशिश करूंगा कि अगर आपने अभी तक बिग बुल क्लब को ज्वाइन नहीं किया है तो मैं कहूंगा कि इस तरह के मार्केट में आपको बिग बुल क्लब को जो है ज्वाइन करना चाहिए। उसके पीछे का सिंपल रीजन है क्योंकि ये मार्केट और पूरा 2022 का जो पीरियड है वो अक्यूमुलेशन वाला पीरियड रहने वाला है। तो ऐसे में जो लॉन्ग टर्म स्टॉक है वो कहीं आपके हाथ से छूट ना जाए, आप उनको ट्रैक कर पाओ, ये काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है। और वही एग्जैक्ट काम जो है big bull big bull club में जो है हम करने की कोशिश करते हैं। तो अभी तक अगर आपने बिग बुल क्लब को ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से बिग बुल क्लब को ज्वाइन कीजिए। लिंक डिस्क्रिप्शन में है, साथ ही साथ कमेंट सेक्शन में सबसे पहले लिंक को पिन किया गया है। थर्ड स्टॉक की तरफ आ जाते हैं। थर्ड स्टॉक है अशोक लेलैंड। आप सबको पता है किस तरह का स्टॉक है। अगर हम बाकी की कंपनीज को देखें ऑटो सेक्टर की, तो मारुति ने भी पिछले कुछ trading सेशंस में हमें अच्छा रिटर्न बना के दिया है। उसी के साथ जो है महिंद्रा एंड महिंद्रा में भी जो है हमें एक अच्छा रिटर्न जो है बनते हुए दिखाई दे रहा है। उस मुकाबले अगर हम देखें तो अशोक लेलैंड में जो है उस तरह का रिटर्न हमें करंटली इन्वेस्टर्स को बनाते हुए नहीं दिखा है। तो ऐसे में आप बिल्कुल अशोक लेलैंड में जो है ट्रेड ले सकते हैं। SL के तौर पर अगर आप देखें तो 123 का आरआर रेशो इसमें 123 का SL दिखेगा, तो ये यहाँ पे भी काफ़ी किफ़ायती आरआर रेशो जो है हमें करंटली दिखाई दे रहा है। अगर हम टारगेट की बात करें तो टारगेट जो है सबसे पहला 140 का आपको इसमें दिखाई देगा, और अगर 140 के ऊपर अशोक लेलैंड निकलता है तो वैसे में जो है आपको नेक्स्ट टारगेट के तौर पर अशोक लेलैंड 150 के रेंज तक जाता हुआ आराम से दिखाई दे सकता है। और फंडामेंटली अगर हम बात करें तो फंडामेंटली भी कंपनी जो है काफ़ी बढ़िया है। तो ऐसे वीक मार्केट में ये कंपनी जो है एक स्ट्रांग आउट परफॉर्म करने वाली कंपनी के तौर पर जो है आपके सामने आ सकती है। जहां तक बात है यहाँ पे अशोक लेलैंड की, तो मैं इसमें आपको वापस से आगाह करना चाहता हूँ कि जब भी अशोक लेलैंड गिरता है तो ये बड़ी बड़ी कैंडल्स के साथ जो है हमें गिरता हुआ दिखाई देता है। अगर हम प्रीवियस चार्ट पैटर्न को भी देखें तो यहाँ पर आप ऑब्जर्व कर सकते हैं या फिर इस गिरावट में ऑब्जर्व कर सकते हैं और इस गिरावट में भी ऑब्जर्व कर सकते हैं। जो रेड रेड कैंडल्स जो यहाँ पे बनी है वो तीन ही गिराव गिरावटों में जो है काफ़ी बड़ी बड़ी कैंडल्स जो है हमें बनती हुई दिखाई दी है। तो ऐसे में अगर 123 का लेवल यहाँ पे हिट हो जाता है तो हमें इमीडिएटली इसमें से एग्जिट लेना पड़ेगा, क्योंकि अगर वहाँ पे हम एग्जिट नहीं लेते हैं और सोचते हैं कि ये वापस लौट के आ जाएगा तो वैसे में जो है फिर लॉस होने के चांसेस जो है काफ़ी ज़्यादा हो सकते हैं। तो इसीलिए मैं कहूँगा कि इसको जब भी आप ले तो 123 का SL जो है ऑटोमेटिक लगा कर रखे, और अगर उसके नीचे चला जाता है अशोक लेलैंड तो एग्जिट कर ले। तो ये तीन स्टॉक थे जिनको मुझे लगा कि इस वीक मार्केट में भी आपके सामने रखना चाहिए, और इन तीनों स्टॉक में जो है इस वीक मार्केट में भी स्विंग ट्रेड की अपॉर्चुनिटी बन रही है, इसलिए मैंने आप सबके सामने इन तीन stocks को रखे। वापस से एक बार कमेंट सेक्शन में बता दीजिए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक कीजिए। मैं मिलता हूँ आपको ऐसे ही अगले सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय।